सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज की एक और नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो पे। जैसे कि आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। जैसे कि आप अगर anganwadi सेविका हैं या फिर सुपरवाइजर हैं या फिर आप CDPO हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। हम इस वीडियो में बात करेंगे प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना के तहत जो आप लाभार्थियों का ऑनलाइन आवेदन करते हैं। जैसे कि जो भी लाभार्थी है वो आपको सारा डॉक्यूमेंट वगैरह दे देता है, तो वो डॉक्यूमेंट आपका लीक ना हो यानी कि हैक ना हो, इसके लिए आप सभी को एक काम करना बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कि आप लोगों को भारत सरकार के द्वारा जो काम आपको सौंपा गया है उसमें आप लोगों की भी जिम्मेवारी बनती है कि आप लोग जिस लाभार्थी का भी डाटा आप लोग ले रहे हैं उस लाभार्थी का डाटा हैक ना हो। इसके लिए आप लोगों को प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना में जाके जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे कुछ सेटिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। तो आइए हम आज उन्हीं सेटिंगों के बारे में जानेंगे। तो चलिए आगे के वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी समझाते हैं। इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लेना होगा। अगर आप नई anganwadi सेविका हो या पुरानी anganwadi सेविका या फिर आप सुपरवाइजर या CDPO हो तो आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। देखिए, अगर आप प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना का ऑफिशियल ऐप यूज़ करते हैं तो इसके लिए आपको यहाँ पे ऑफिशियल ऐप पे आ जाना है। ठीक है, यहाँ से भी आप लोग जा सकते हैं या फिर आप गूगल क्रोम ओपन करेंगे। ठीक है, कुछ इस प्रकार से आप लोग गूगल क्रोम ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे pmmvynic.in। जैसे ही इस प्रकार से लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से एक पेज ओपन होके आ जाएगा, जिसमें कि ये ऑफिशियल वेबसाइट है प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना का, जो भारत सरकार के द्वारा चलाई जाती है। ठीक है, तो इस प्रकार से ओपन कर लेने के बाद आपको क्या करना है कि ये जो ऑफिशियल वेबसाइट आप लोग देख रहे हैं इसी पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। तो आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से एक नया पेज और खुल के आ जाएगा, जिसमें कि आपको यहाँ पे एक लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा। आप इस लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो लॉगिन करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपका एक और नया पेज खुल के आ जाएगा, जिसमें कि आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड विभाग की ओर से दिया गया होगा। वो यूज़र आईडी पासवर्ड आप लोगों को डाल के यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिया गया है same to same captcha code यहाँ पे आपको फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पे लॉगिन करके आप लोग जो भी लाभार्थी हैं उनका रजिस्ट्रेशन आसानी से आप लोग कर सकते हैं। लेकिन हम बात करने वाले हैं आज इस वीडियो में कि अगर आप किसी भी लाभार्थी का जो डॉक्यूमेंट वगैरह है वो लेके आप लोग ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करते हैं तो वो रजिस्ट्रेशन करते वक्त आपका जो डाटा है वो हैक ना हो, इसके लिए आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपको यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक कर देना है। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि जो भारत सरकार द्वारा आप लोगों को काम दिया गया है जिसमें कि यूज़र आईडी अलग अलग है लेकिन पासवर्ड सभी का सेम है। जैसे कि आप लोग जानते ही हैं पासवर्ड जो है वो सभी का सेम है, तो इसके लिए आपको पासवर्ड सबसे पहले चेंज करना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो आप लोगों का जो डाटा है वो हैक हो सकता है। पासवर्ड चेंज करने के लिए आपको यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक कर देना है।
आप जैसे ही फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो आपको विभाग द्वारा यूज़र आईडी दिया गया है वो यूज़र आईडी आपको यहाँ पे फिल कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे यूज़र आईडी डाल देते हैं। तो हमने यहाँ पे अपना यूज़र आईडी डाल दिया है। यूज़र आईडी डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो वेरीफाई वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इस वेरीफाई वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। सर्वर पे लोड के कारण आपका यहाँ पे स्लो काम करेगा, इसके लिए आपको घबराना नहीं है, थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ी देर वेट करने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पे एक OTP भेजा गया है। यहाँ पे आपको 4 अंकों का जो मोबाइल नंबर है वो लास्ट डिजिट यहाँ पे दिखाया जाएगा। तो इसी नंबर पे आपका एक OTP भेजा गया है, जिस OTP को आपको यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिख रहा है वो कैप्चा कोड आपको जैसा छोटा अक्षर दिया गया है या बड़ा अक्षर दिया गया है उसको सही सही देख के आपको फिल कर लेना है। चलिए यहाँ पे हम जो OTP आया है उसको डाल के आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। तो यहाँ पे आपको जो OTP भेजा जाएगा वो 6 अंकों का रहेगा, तो वो OTP आपको यहाँ पे दर्ज कर लेनी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिया रहेगा वो यहाँ पे दर्ज कर लेनी है। उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे वैलिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो देख सकते हैं कि फिर से एक नया पेज खुल के आ चुका है, जिसमें कि अब बोला जा रहा है कि आपको अपना नया पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आ गया है। तो यहाँ पे आप अपना नया पासवर्ड बना सकते हैं। पासवर्ड कैसे बनाना है चलिए वो भी आपको बता देते हैं। जैसे कि आपको पासवर्ड सेट करने के लिए आप कोई भी नाम लिख सकते हैं, जैसे कि आप अपना नाम ही लिख सकती हैं। उसके लिए आप यहाँ पे देखिए, मैं अपना नाम लिख के आपको दिखा रहा हूँ, RITESH, ठीक है। यहाँ पे मैंने अपना इतना नाम लिख दिया है। उसके बाद आप यहाँ पे @ लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कोई भी अंक यहाँ पे आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं 1 2 3 सिलेक्ट कर दे रहा हूँ, तो ये आपका पासवर्ड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। इसी प्रकार से आप अपना नाम लिखेंगे या फिर कोई भी जो अक्षर याद रहे वो आप शुरू में लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे @ लगाएंगे। उसके बाद कोई भी जो अंक है उसको यहाँ पे आप लोग डाल के पासवर्ड सेट कर सकते हैं। जैसे कि जो आपने यहाँ पे पासवर्ड लिखा है वही पासवर्ड आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। जैसे कि फिर से वही पासवर्ड मैं यहाँ पे फिल कर दे रहा हूँ। उसके बाद आपको न्यू पासवर्ड सेट कर लेने के बाद यहाँ पे क्या करना है, अपडेट पासवर्ड पे क्लिक कर देना है। चलिए यहाँ पे हम अपडेट पासवर्ड पे क्लिक कर देते हैं। तो आप जैसे ही अपडेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो आपका जो पासवर्ड है वो सेव हो जाएगा। हमारा यहाँ पे सर्वर इशू के कारण पासवर्ड सेट नहीं हो पाया है। अगर ऐसा आपको होता है तो आप दोबारा फिर से वही प्रोसेस करके आप अपना पासवर्ड यहाँ पे सेट कर सकते हैं। ऐसा करने के बाद जो आपका डाटा आपके पास आ रहा है, यानी कि जो लाभार्थी आपको डाटा भेज रही है वो डाटा आपका सुरक्षित रहेगा। आप नए पासवर्ड से आप जो भी लॉगिन करेंगे उसमें आपका डाटा सुरक्षित रहेगा और डाटा हैक होने का कोई भी चांस नहीं रहेगा।
तो I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके अन्य anganwadi बहनों तक शेयर जरूर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। अगर pmmvy से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।